हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं? आई होप बहुत अच्छे होंगे और बहुत ही अच्छे होने चाहिए। तो आज की अपनी क्लास होगी BURN के ऊपर। तो चलो करते हैं अपन BURN की क्लास शुरू। तो BURN का मतलब क्या होता है? BURN का मतलब ये होता है कि जल जाना। जल ये डायरेक्ट टिश्यू को डैमेज करती है और एक्सपोजर में आने की, किन किन के एक्सपोजर में आने की वजह से हो सकता है, जैसे सनबर्न होता है, कई कई बड़े सेंसिटिव होते हैं कि बाहर जाते ही लाल हो जाते हैं, टमाटर की तरह उनका मुंह हो जाता है धूप में जाते ही, तो वो सनबर्न वाली कंडीशन हो सकती है उसको। इसके अलावा कोई केमिकल्स हो गए, तेजाब हो गया, और भी बहुत सारे केमिकल्स होते हैं फैक्ट्री के अंदर, उनकी वजह से जलने के चांसेस बढ़ जाते हैं। उसके बाद में थर्मल हो गया, डायरेक्ट आग के लपटों के अंदर झुलस गया, फायरमैन बन रहा था, झुलस गया आग के लपटों में। इलेक्ट्रिकल BURN, करंट लग गया था। रेडिएशंस, जैसे रेडिएशंस होते हैं, बम ब्लास्ट होते हैं, एटम बम वगैरह ब्लास्ट होते हैं, तो उनकी कंडीशन में क्या होता है, बहुत सारे रेडिएशंस बाहर से बाहर निकलते हैं। रेडिएशन निकलने की वजह से वो क्या करवाता है, रेडिएशन बॉडी को, स्किन को, डायरेक्ट टिश्यू को डैमेज करवा देता है। ठीक है, पहले क्या हुआ करता था, पहले BURN के जो ज़्यादातर कंडीशन हुआ करती थी, केस हुआ करते थे, वो केरोसिन की वजह से आते थे पहले। क्यों? क्योंकि पहले एलपीजी था नहीं। BURN का या तो क्या हो सकता है, होम हजार्ड या ऑक्यूपेशनल हजार्ड। होम हजार्ड का मतलब क्या होता है कि घर पे वो जल सकता है, घर पे ऐसी कुछ सिचुएशंस हो सकती हैं। ऑक्यूपेशनल हैजार्ड का मतलब क्या होता है कि जिस जगह वो काम कर रहा है या ऑक्यूपेशनल स्ट्रक्चर, ऑक्यूपेशनल ऑर्गेनाइजेशन है, वहाँ पे जल सकता है। घर में जलने के तरीके क्या हो सकते हैं, दो जगह हो सकता है, या तो किचन और बाथरूम में, दूसरा कहाँ हो सकता है, जनरल हाउस होल्ड में। किचन और बाथरूम में कैसे हो सकता है, जैसे किचन में है तो किचन में खाना बनता है, एलपीजी गैस पड़ा हुआ है, खाना बनता है, चपाती बनती है, पानी गर्म करते हैं, उन कंडीशन में हो सकता है माइक्रोवेव हो सकता है, आग लग सकती है। दूसरा बाथरूम में कैसे हो सकता है, भाई गीज़र ऑन कर दिया, बहुत ज़्यादा गर्म पानी था, पता नहीं चला, बहुत ज़्यादा गर्म पानी से नहा लिया, ऊपर डब्बा गिरा दिया, हाथ एकदम गर्म गर्म पानी में हाथ डाल दिया, तो उस कंडीशन में वो BURN हो सकता है। जनरल हाउस होल्ड में कैसे हो सकता है, जनरल हाउस होल्ड में हो सकता है आपका वायरिंग सही नहीं है और एक्सटेंशन बोर्ड बहुत ज़्यादा यूज कर रहे हैं। हॉस्टल में भी ऐसे ही काम होते हैं, एक खटका है बस उसी के अंदर एक पिन डाल दी, एक्सटेंशन बोर्ड लिया, चार पांच जनों ने अपने अपने सामान चार्ज लगाने के लिए छोड़ दिया, तो कभी कभी क्या होता है वो शॉर्ट सर्किट हो जाता है वहाँ से, तो उसकी वजह से भी हो सकता है। और माचिस, कैंडल्स, बर्थडे मना रहे थे, कैंडल की जगह बना बर्थडे रहे थे, बन होली गई वहाँ पे, ध्यान नहीं दिया तो कपड़े जल सकते हैं वहाँ पे, पर्दे जल सकते हैं। ऑक्यूपेशनल में कैसे हो सकता है कि ऑक्यूपेशनल वो वहाँ पे काम करता है, जैसे तार हो गया, केमिकल्स हो गए, कुछ जल गया वहाँ पे, शॉर्ट सर्किट हो गया, इलेक्ट्रिसिटी वाली हो गई, तो ये सोर्स ऑफ इंजरी है। अब नेक्स्ट अपन देख रहे हैं टाइप ऑफ BURN इंजरी, जिनको अपन कोजेज भी कह सकते हैं, BURN के कोज क्या हैं वो भी अपने उसी के अंदर आएंगे। तो सबसे पहले अपन देखते हैं थर्मल। थर्मल का मतलब क्या होता है, इसको अपन हीट भी कह सकते हैं। ये डायरेक्ट जैसे आग की लपटें हो गई, बहुत ज़्यादा गर्म पानी हो गया, बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम हीट, बहुत ज़्यादा हवा, तेज़ हवा। जैसे तेज़ हवा का एग्जांपल क्या है, जैसे चपाती बनाते हैं तो चपाती बनाते हैं तो उसको घुमाते हैं, चपाती को घुमाते घुमाते क्या होता है, सडन अपनी अंगुली से चपाती फट जाती है, तो वो जो एक्सट्रीम एयर निकलती है हवा उस चपाती के अंदर से, वो भी BURN करवा सकती है। तो most common type of burn यही है, थर्मल या हीट वाला, क्योंकि जब भी पेशेंट अपने पास हॉस्पिटल में आता है तो मोस्ट कॉमनली उसका थर्मल वाला ही BURN की सिचुएशन के आते हैं पेशेंट अपने। नेक्स्ट देखते हैं अपने केमिकल। तो केमिकल की वजह से क्या हो सकता है, वापस से वही देखते हैं अपन, कुछ केमिकल एसिडिक हो सकते हैं, कुछ केमिकल एल्कलिक हो सकते हैं, हाइड्रोक्लोरिक एसिड हो गया, तेजाब हो गया, ये सारे के सारे केमिकल्स हैं। तो इनकी वजह से भी BURN होने के बहुत ज़्यादा चांसेस रहते हैं अगर इनको हैंडल अच्छे से नहीं किया। इंपॉर्टेंट चीज़ ध्यान रखना, जो एल्केलिक सब्सटेंस से BURN हुआ है, एल्केलिक केमिकल से BURN हुआ है, उसकी रिकवरी बहुत ही पुअर होती है एसिडिक की तुलना में। इसका कारण ये है कि जो एल्केलिक BURN है, एल्केलिक सब्सटेंस है, वो बॉडी के अंदर प्रोटीन का हाइड्रोलाइसिस और लिक्विफिकेशन कर देते हैं, मतलब प्रोटीन को ही ख़त्म करवाने का काम करवा देते हैं। तो जब प्रोटीन को ही ख़त्म करवाने का काम करवा देंगे तो बॉडी किसकी मिलके बनी हुई है भाई, प्रोटीन की, लिपोप्रोटीन की है, मसल्स प्रोटीन की बनी हुई है, तो वो प्रोटीन को ही डैमेज करवा देगा तो अपनी स्किन भी डैमेज होगी, तो वो बहुत ही डिफ़िकल्टी होती है उसकी रिकवरी में। तो एल्कलिक क्या होता है, डिफ़िकल्टी टू मैनेज, क्यों? क्योंकि ये हाइड्रोलाइसिस करवा देता है और लिक्विफिकेशन करवा देता है प्रोटीन का। नेक्स्ट अपन देखते हैं रेडिएशन। रेडिएशन थेरेपी चल रही है किसी को, तो रेडिएशन थेरेपी अगर किसी को चल रही है तो उस कंडीशन के अंदर भी क्या होता है, उसके BURN होने के चांसेस। नेक्स्ट देखते हैं एक्सट्रीम कोल्ड। एक्सट्रीम कोल्ड का मतलब क्या होता है, जहाँ लेह लद्दाख वाली सिचुएशन हो गई या अंटार्कटिक वाली जैसे कंडीशंस क्लाइमेट हो गया, तो वहाँ पे टेम्परेचर माइनस में 30, 40, 50 डिग्री तक रहता है। तो वहाँ पे क्या होता है, जब डायरेक्ट उस आइस के, उस बर्फ़ के अंदर डायरेक्ट अगर कोई बॉडी का पार्ट टच हो जाता है तो वो वहाँ पे ब्लड सप्लाई कंप्रेस करवा देता है, नेक्रोसिस करवा देता है उस जगह को, तो वो भी BURN की ही कैटेगरी के अंदर आता है, जिसको अपन कहते हैं फ्रोस्ट बाइट। तो फ्रोस्ट बाइट क्या काम के अंदर क्या होता है, नेक्रोसिस हो जाता है टिश्यू और सेल का। तो ये है एक्सट्रीम कोल्ड का। इलेक्ट्रिकल BURN, तो नेक्स्ट इलेक्ट्रिकल BURN के अंदर क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें ध्यान रखनी है अपने को। इलेक्ट्रिकल BURN क्या काम करवाता है, ये सिर्फ स्किन को ही डैमेज नहीं करवाता, ये स्किन के अंदर जो डीप में जो मसल्स हैं उन मसल्स को भी डैमेज करवाता है। तो एक फिनोमिना, एक इफेक्ट देखने को मिलता है इलेक्ट्रिकल BURN के अंदर, जिस इफेक्ट को अपन कहते हैं आइसबर्ग इफेक्ट। तो आइसबर्ग इफेक्ट के अंदर क्या होता है, जैसे अपन देखते हैं कई बार कई अपन मोटिवेशनल वीडियो के अंदर भी देखते हैं तो ऊपर क्या दिखता है अपने को, ऊपर ऊपर तो ये समुद्र है मान लो, और यहाँ ऊपर ऊपर अपने को बर्फ़ दिखाई दे रही है और अपने को डीप बर्फ़ नहीं दिखाई देती। तो मोटिवेशनल वीडियो में अपन देखते हैं ना कि ऊपर तो है जो है, इसके अलावा डीप भी उसके बहुत ज़्यादा BURN है, वो बर्फ़ है सॉरी। तो ये आइसबर्ग इफेक्ट कहलाता है। तो ऐसे ही क्या होता है, जब इलेक्ट्रिकल BURN होता है तो वो सिर्फ स्किन को ही इफेक्ट नहीं करता, वो वहाँ की मसल और बोन को भी डैमेज करवाने का काम करवाता है। तो वो मसल और बोन डीप में होती है, उन पे अपने को पता नहीं चल पाता है कितना BURN हुआ है। नेक्स्ट अपन देखते हैं कि इलेक्ट्रिकल BURN के अंदर किडनी कैसे डैमेज हो सकती है किसी की, रीनल फेलियर कैसे हो सकता है। अब जब इलेक्ट्रिकल BURN होगा तो मसल डैमेज होगी, मसल डैमेज होगी तो क्या होगा, मायोग्लोबिन प्रोटीन रिलीज होगा, हीमोग्लोबिन रिलीज होगा। ये कहाँ जाता है, ये जाता है सर्कुलेशन के थ्रू किडनी के पास, क्योंकि एक्सक्रीशन तो किडनी का ही का, इस काम होता है। तो ये मायोग्लोबिन और हीमोग्लोबिन प्रोटीन कहाँ जाते हैं, ब्लड में सर्कुलेट होके जाते हैं किडनी में। किडनी पे जाने के बाद में क्या काम करवाते हैं, वहाँ पे वो एक्यूमुलेट हो जाते हैं नेफ्रॉन में। किडनी के नेफ्रॉन में एक्यूमुलेट हो गए, इकट्ठे हो गए, तो फर्दर उन्होंने वहाँ की ब्लड सप्लाई को कंप्रेस करवा दिया, ब्लड सप्लाई काम नहीं करेगी तो वहाँ पे क्या हो जाता है, वहाँ एक कंडीशन देखने को मिलती है जिसको अपन कहते हैं एक्यूट ट्यूबुलर नेक्रोसिस। तो ये कंडीशन भी किसके अंदर देखी जाती है, ये इलेक्ट्रिकल BURN के अंदर देखी जाती है। तो दो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं इलेक्ट्रिकल BURN के अंदर, एक तो है आइसबर्ग इफेक्ट, दूसरा है एक्यूट ट्यूबुलर नेफ्रोसिस। BURN के अंदर क्या होता है, ये टिश्यू को एनॉक्सिक करवा देता है और टिश्यू की डेथ करवाने का कोज करवा देता है। सीवियरिटी किस पे डिपेंड करती है भाई BURN की, इलेक्ट्रिकल BURN की? इलेक्ट्रिकल BURN की सीवियरिटी तो डिपेंड करती है भाई वोल्टेज कितना था, जितना ज़्यादा वोल्टेज होगा उतनी ही ज़्यादा सीवियरिटी बढ़ेगी। पाथवे कैसा था उसका, डायरेक्ट था, इनडायरेक्ट था, तो उसके ऊपर भी सीवियरिटी डिपेंड करती है। और बॉडी का कौन सा वाला एरिया, कौन सा वाला हिस्सा, कौन सा वाला पार्ट उसके इफेक्ट में आया, उस पर भी डिपेंड करता है सीवियरिटी का। तो ट्यूबुलर नेक्रोसिस जो होता है उसके अंदर हमेशा पेशेंट का यूरिन आउटपुट चेक किया जाता है, BURN, इलेक्ट्रिकल BURN आता है तब ये नर्सिंग प्रायोरिटी है। नेक्स्ट अपन देखें, ह्यूमन बीइंग लगभग पिचासी वोल्ट का करंट अगर उसकी बॉडी ड्राई है तो वो सहन कर सकता है, अगर उसकी बॉडी गीली है तो पिचहत्तर वोल्ट का करंट उसके लिए डेंजरस होता है। 0.1 एम्पियर का करंट अगर ह्यूमन बॉडी के अंदर से दो सेकंड तक के लिए ट्रेवल कर जाए तो डेथ करवाने का काम करवा सकता है वहाँ। अब देखते हैं अपन कैसे इलेक्ट्रिकल करंट के अंदर किसी पर्सन की डेथ होने के चांस कैसे होते हैं वो अपन देखते हैं। तो क्या होता है, जब बॉडी के अंदर सारी की सारी जो अपनी बॉडी है वो बॉडी मोस्टली वाटर और फ्लूइड की बनी हुई है, तो ये वाटर और फ्लूइड करंट का गुड कंडक्टर होता है। तो जब इंसान की बॉडी पे करंट लगता है तो बहुत ही सीवियरिटी देखने को मिलती है। जब करंट लगेगा तो दो कंडीशन देखने को मिलेगी अपने को। एक तो क्या होता है, वहाँ का सारा का सारा जो फ्लूइड होता है वो डिस्ट्रॉय हो जाता है। जब फ्लूइड डिस्ट्रॉय होगा तो ऑब्वियस बात है यार, ब्लड के अंदर प्लाज्मा है, ब्लड सेल्स हैं, तो वो प्लाज्मा फ्लूइड है तो प्लाज्मा भी क्या होगा, वहाँ पे ख़त्म हो जाएगा। जब प्लाज्मा ख़त्म होगा तो पीछे क्या बचता है, सिर्फ ब्लड की सेल बचती है और वो ब्लड गाढ़ा हो जाएगा। जब गाढ़ा ब्लड हो जाएगा तो हार्ट उसको पंप नहीं कर पाएगा, और जब हार्ट उसको पंप नहीं कर पाएगा तो लंग्स की तरफ नहीं जाएगा, ब्रेन की तरफ नहीं जाएगा, हार्ट के ऊपर लोड बढ़ेगा। तो एट लास्ट ये क्या काम करवाता है, हार्ट अटैक, हार्ट फेलियर का काम करवाता है। एक सिचुएशन ये। दूसरी क्या देखते हैं, करंट डायरेक्ट हार्ट को अफेक्ट करता है। कैसे करता है, क्योंकि इलेक्ट्रिकल इंपल्स जनरेट होते हैं हार्ट के अंदर। अपन पढ़ते हैं कंडक्टिव सिस्टम, अपन पढ़ते हैं S A node, A V node, bundle of His, Purkinje fibre. तो ये इलेक्ट्रिकल इंपल्स जनरेट होते हैं। जब करंट लगता है तब क्या होता है, वो करंट जो इलेक्ट्रिसिटी थी वो हार्ट के अंदर से होती हुई ट्रेवल करवाती है और इनकी करंट जो ये जनरेट करते हैं S A node, A V node, इनको अबनॉर्मल करवा देता है। और क्या काम करवा देता है वहाँ पे, वहाँ पे एरिथमिया या डिसरिथमिया करवा देता है, और उसकी वजह से भी क्या हो सकता है, उसकी वजह से भी हार्ट फेल होता है। और करंट लगने के बाद जब इंसान की डेथ होती है तो उसको कहते हैं अपन इलेक्ट्रोक्यूशन। ये इंपॉर्टेंट चीज़ है। इलेक्ट्रोक्यूशन क्या है, करंट लगने के बाद जब किसी की डेथ हो जाती है तो उस वो कंडीशन कहलाती है इलेक्ट्रोक्यूशन। नेक्स्ट अपन डिस्कशन करते हैं कि सीवियरिटी ऑफ BURN किन किन चीज़ों पे डिपेंड करती है, किन किन चीज़ों पे सीवियरिटी ऑफ BURN किन किन फैक्टर के ऊपर डिपेंड करती है। सीवियरिटी ऑफ BURN डिपेंड करती है एक तो डेप्थ ऑफ BURN, BURN कितना गहरा है, तो फर्स्ट डिग्री है, सेकंड डिग्री है, थर्ड डिग्री है या फोर्थ डिग्री। अभी नेक्स्ट अपन यही देखेंगे कि BURN के ये डेप्थ के अकॉर्डिंग कितने प्रकार का BURN हो सकता है। नेक्स्ट देख, जितना ज़्यादा डिग्री का BURN होगा उतना ही सीवियर BURN होगा। नेक्स्ट देखते हैं total body surface area burn कितना हो, जितना ज़्यादा बॉडी का सरफेस एरिया BURN होगा उतना ही ज़्यादा सीवियरिटी वाला BURN होगा। नेक्स्ट देखते हैं अपन एज, एज के ऊपर BURN की सीवियरिटी कैसे डिपेंड करती है। भाई छोटा बच्चा है तो उसका सरफेस एरिया भी अपने से कम होगा, तो एक तो वो करंट अपने को लग रहा है, वो BURN अपने को हुआ है, सेम ही इंटेंसिटी का BURN उसको हुआ है, तो सीवियरिटी उसके ज़्यादा रहेगी। क्यों? क्योंकि उसका सरफेस एरिया कम है। नेक्स्ट देखते हैं अपन एल्डर पर्सन। एल्डर पर्सन में क्या होता है भाई, उनकी स्किन की इंटीग्रिटी सही नहीं होती है, मसल उनके वीक रहती है, बॉडी इतना काम नहीं कर पाती, तो इसकी वजह से क्या होता है, उनके अंदर भी BURN की सीवियरिटी ज़्यादा देखने को मिलती है। नेक्स्ट देखते हैं अपन लोकेशन, भाई कौन सी जगह BURN हुआ।
BURN जब फेस, नेक, हेड और टोर्सो, टोर्सो का मतलब होता है ट्रंक रीजन। टोर्सो का मतलब क्या होता है? ये थोरेसिक रीजन होता है, ट्रंक रीजन, इसको अपन टोर्सो टोर्सो कहते हैं। तो जब BURN फेस, नेक, हेड और टोर्सो पे होता है तो वो वहाँ पे क्या काम करवा सकता है? वहाँ पे रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस करवा सकता है, रेस्पिरेटरी फेलियर करवा सकता है पेशेंट के अंदर। नेक्स्ट देखते हैं अपन पेरिनियम पे। अगर पेरिनियम पे BURN होता है तो बहुत ही ज़्यादा चांस बढ़ जाते हैं इन्फेक्शन होने के, तो पेरिनियम एरिया प्रोन होता है इन्फेक्शन के लिए। नेक्स्ट देखते हैं अपन मेडिकल हिस्ट्री के ऊपर पेशेंट की। अगर किसी को डायबिटिक मलाइटस है, डायबिटिक मलाइटस के अंदर तो वैसे ही टिश्यू रिकवरी नहीं होती है, सही हील नहीं होता है प्रॉपर। अगर उसको और BURN हो गया तो बहुत ज़्यादा सीवियरिटी हो जाएगी, हार्ट फेलियर है। अब देखते हैं अपन टाइप ऑफ BURN, ये BURN कितने प्रकार का होता है, जो डिग्री के अकॉर्डिंग, जो सीवियरिटी है उसके अकॉर्डिंग, डेप्थ के डेप्थ के अकॉर्डिंग अपन देखते हैं कितने प्रकार। तो उससे पहले अपन देखते हैं स्किन के बारे में जनरली, क्योंकि इसी को अगर अपन ने समझ लिया दो मिनट के अंदर तो सारे के सारे टाइप पता चल जाएंगे अपने को और सारे के सारे उनके मैक्सिमम क्लिनिकल फीचर पता चल जाएंगे। तो ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सबसे पहले BURN देखते हैं। तो ये क्या है? स्किन है। स्किन क्या होती है? स्किन तीन चीज़ों से मिलके, तीन लेयर से मिलके बनी हुई होती है स्किन, एपिडर्मिस, डर्मिस और हाइपोडर्मिस। एपिडर्मिस का काम क्या होता है? एपिडर्मिस का काम होता है अपने को बाहर से कोई भी इन्फेक्शन हुआ उस इन्फेक्शन से बचाने का काम करवाती है। डर्मिस का काम क्या होता है? अंदर डर्मिस ब्लड सप्लाई करवाती है, नर्व सप्लाई रहती है उसके अंदर, ये नई लेयर का ग्रोथ करवाती है, डेवलपमेंट करवाती है। और हाइपोडर्मिस का क्या काम रहता है? हाइपोडर्मिस का काम रहता है आपका वहाँ पे टेम्परेचर को रेगुलेट करवाने का और भी सपोर्ट करवाने का मसल्स का। तो इनके ये फंक्शन लिखे हुए। अब अपन देखते हैं टाइप सीवियरिटी के अकॉर्डिंग, जो ये डैमेज हो रही है उसके अकॉर्डिंग देखेंगे अपन। तो अब देख रहे हैं अपन type of burn. Type of burn upon depth के अकॉर्डिंग देख रहे हैं कितनी गहराई तक होता है। तो सबसे पहले होता है फर्स्ट डिग्री, दूसरा सेकंड डिग्री, तीसरा थर्ड डिग्री और चौथा फोर्थ डिग्री। ये डिग्री ले रखी है याद रखने के लिए कि कितनी डिग्री है उतनी स्किन की लेयर जलेगी। फर्स्ट डिग्री है तो एक लेयर जलेगी, सेकंड डिग्री है तो दोनों लेयर जलेगी, थर्ड डिग्री है तो तीनों लेयर जल जाएगी और फोर्थ डिग्री है तो तीनों लेयर जलने के बाद में अपने जो स्किन के अंदर जो मसल्स और बोन है वो भी डैमेज हो जाएंगे। तो फर्स्ट डिग्री को अपन कहते हैं पार्शियल थिकनेस BURN या सुपरफिशियल। सुपरफिशियल क्योंकि सबसे ऊपर का है इसलिए इसके अंदर क्या देखने को मिलता है? रेडनेस देखने को मिलती है। भाई यहाँ से जल गया तो यहाँ से क्या देखने को मिलता है अपने को? रेड रेड एरिया देखने को मिलता है। अब ये रेडनेस एरिया क्या होता है, इसको अगर अपन कंप्रेस करके देखते हैं तो ब्लीचिंग मतलब ये रेडनेस दूर हो जाती है। और क्या पेन होता है थोड़ा सा हल्का सा, थोड़ी सी स्वेलिंग आती है, पर ब्लिस्टर वगैरह का कुछ भी फॉर्मेशन नहीं होता। सेकेंड डिग्री के अंदर क्या होता है, सेकेंड डिग्री को डीप पार्शियल थिकनेस BURN भी कहा जाता है। इसके अंदर डैमेज होती है दोनों लेयर, ये फर्स्ट लेयर और ये सेकेंड लेयर, ये दोनों ही लेयर डीप तक डैमेज हो चुकी है इसके BURN के अंदर, तो दोनों ही डीप तक डैमेज हो चुकी है, तो साइन और सिम्टम भी सीवियर देखने को मिलेगी। इसके अंदर क्या होगा, सीवियर पेन होगा। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है कि BURN के कौन सी डिग्री के अंदर सबसे ज़्यादा पेन होता है, तो सीवियर पेन सेकेंड डिग्री में, S for severe, S for second. वहाँ पे फफोले डेवलप हो जाएंगे, फफोलों के अंदर पानी भर जाएगा और रेडनेस दिखेगी। इसका हीलिंग टाइम होता है एक से तीन वीक। तीसरा देखते हैं अपन थर्ड डिग्री। थर्ड डिग्री में क्या होता है, ये जो BURN था ये यहाँ तक आ चुका है। ये BURN कहाँ तक आ चुका है, ये तीनों लेयर ही डैमेज हो चुकी है, तीन और थर्ड। क्या क्या इसके अंदर एक इंपॉर्टेंट चीज़ है, एस्कार फॉर्मेशन। एस्कार फॉर्मेशन का मतलब क्या होता है, जब डैमेज होती है स्किन तो वहाँ पे जैसे शक्करकंदी होती है उसको भून के खाया जाता है, आलू भून के खाते हैं, तो उसके ऊपर हार्ड आलू की जो ऊपर की कवरिंग रहती है, जो छिलका रहता है वो हार्ड हो जाता है, ब्लैक कलर का, लेदरी कलर का होता है। वैसे ही स्किन जब जलती है सेकंड और थर्ड डिग्री, थर्ड और फोर्थ डिग्री में, तो वो स्किन वहाँ से हार्ड हो जाती है बहुत ही ज़्यादा और अलग से उसका स्ट्रक्चर देखने को मिलता है। तो ये एस्कार फॉर्मेशन रेस्पिरेटरी डिफिकल्टी करवाता है। और वाइट वैक्सी चेरिड ब्लैक कलर की वहाँ पे सब्सटेंस देखने को मिलते हैं अपने को, लेदरी हार्ड स्किन जिसको एस्कार कहते हैं। नेक्स्ट है फोर्थ डिग्री। फोर्थ डिग्री में क्या होता है, तीनों लेयर डैमेज हो गई और उसके साथ में जो ये अपने को मसल और बोन टिश्यू दिख रहा है यहाँ तक भी डैमेज हो जाता है। इंपॉर्टेंट साइन इसके अंदर कुछ भी पेन का सेंसेशन नहीं होता है बिल्कुल, क्योंकि नर्व एंडिंग वहाँ की डैमेज हो चुकी है। ब्लैक चेरीड वुंड होगा और उसके अंदर रिक्वायरमेंट होगी स्किन ग्राफ्टिंग की, नीड ग्राफ्टिंग ऑफ स्किन, इसमें भी कोई पेन नहीं होगा। फर्स्ट डिग्री के अंदर क्या होता है, सुपरफिशियल एपिडर्मिस डैमेज होती है। सेकंड डिग्री में दोनों ही डैमेज हो जाती है, एपिडर्मिस और डर्मिस। थर्ड डिग्री में तीनों ही डैमेज हो जाती है, एपिडर्मिस, डर्मिस और हाइपोडर्मिस। फोर्थ डिग्री के अंदर सारी डैमेज होकर मसल टिश्यू डैमेज हो जाते हैं और बोन तक अफेक्ट में आ जाती है। नेक्स्ट अपना एक ही रह गया था जो अपन कोज पढ़ रहे थे, उसके अंदर स्मोक और इनहेलेशन इंजरी, जो कॉजेज अपन टाइप देख रहे थे ना उसके अंदर। तो स्मोक और इनहेलेशन इंजरी के अंदर क्या याद रहे भाई, स्मोक मतलब धुआं, इनहेलेशन मतलब अंदर जाता है। जब क्या होता है BURN हो जाता है, तब अगर किसी कमरे के अंदर बंद है उस कंडीशन में पूरा का पूरा धुआं अंदर चला जाता है, या बहुत ही तेज हवाएं, जब बहुत ही आग वाली हवा जो होती है वो अपन स्मोक इनहेल करते हैं तो उससे BURN हो जाता है। वो क्या काम करवाता है, वो रेस्पिरेटरी डैमेज करवाने का काम करवा देता है। और दूसरा उसकी वजह से क्या होता है, कार्बन मोनोऑक्साइड की पॉइजनिंग हो जाती है। और कार्बन मोनोऑक्साइड की जब पॉइजनिंग होती है तो उस समय सबसे इम्पोर्टेंट साइन पेशेंट में देखा जाता है चेरी रेड लिप। ये कार्बन मोनोऑक्साइड का इम्पोर्टेंट साइन है पेशेंट के अंदर। अब ये क्यों होती, ये इसलिए होती है कि अपन देखते हैं ऑक्सीजन की कमी हो जाएगी, उसकी वजह से क्या होगा, एयर का एक्सचेंज नहीं हो पाएगा। जब एयर का एक्सचेंज नहीं होगा तो कार्बन मोनोऑक्साइड का लेवल बहुत ज़्यादा बढ़ेगा अंदर लंग्स में, जिसकी वजह से सेलुलर रेस्पिरेशन नहीं हो पाएगा और कार्बन मोनोऑक्साइड हीमोग्लोबिन से बहुत ज़्यादा बाइंड हो जाएगी और उसकी वजह से क्या डेवलपमेंट हो जाता है, कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन का, ठीक है, और उसकी वजह से पेशेंट की डेथ होने के चांसेस रहते हैं। दूसरा अपन देखें अपर एयरवे इंजरी में कैसे होता है। अपर एयरवे इंजरी होती है तो उस समय क्या देखने को मिलता है, इनहेलेशन किया उसने माउथ, नोज, ओरोफेरिंग्स, नेजोफेरिंग्स से, तब क्या होता है उसकी म्यूकोसा, नेजल कैविटी की म्यूकोसा है, ओरोफेरिंग्स है, उनकी सारी की सारी म्यूकोसा डैमेज होती है। जब म्यूकोसा डैमेज होगी तो वहाँ पे रेडनेस होगी, वहाँ पे एडिमा होगा और वहाँ पे ब्लिस्टर्स का फॉर्मेशन होगा BURN की वजह से। जब ये तीनों चीज़ों का फॉर्मेशन होगा तो ये सारी चीज़ें क्या काम करवाती हैं, एयरवे को कंप्रेस करवाने का काम करवा देती है। जैसे ही एयरवे का कंप्रेशन होगा फिर पेशेंट की डेथ होने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। Pathophysiology BURN की, तो pathophysiology के अंदर क्या होता है, सबसे पहले क्या होगा भाई, BURN हुआ तो बहुत ही ज़्यादा वहाँ के टिश्यू डैमेज होंगे और वहाँ के टिश्यू डैमेज होने के साथ में क्या होगा, सेल्यूलर डिसरप्शन, जो सेल्स होगी वो एबनॉर्मल हो जाएंगी। तो इनकी वजह से क्या देखने को मिलेगा, वाइड स्प्रेड सिस्टमिक इन्फ्लामेशन, बहुत ही बॉडी के अंदर systemic inflammation, inflammatory reaction start हो जाएगी। उसकी वजह से जो वेस्कुलर परमिएबिलिटी है ब्लड की, ब्लड वेसल्स की, वो बढ़ जाएगी। जैसे ये ब्लड वेसल है नॉर्मल और ये, ये नॉर्मल है, ये BURN की वजह से हुई है, तो क्या होगा, परमिएबिलिटी बढ़ जाएगी और वहाँ की लीकी स्ट्रक्चर देखने को मिलेगी। तो जो कंपार्टमेंट है अंदर वाला, यहाँ से ब्लड और फ्लूइड बाहर की तरफ शिफ्ट होने लगेगा और जब फ्लूइड और इलेक्ट्रोलाइट इन एक्यूमुलेट हो जाएगा इस थर्ड स्पेस में, और जब थर्ड स्पेस में एक्यूमुलेट हो जाएगा तो फ्लूइड वॉल्यूम कम हो जाएगा अंदर इसके ब्लड वेसल्स में। तो जब ब्लड वेसल के अंदर फ्लूइड का वॉल्यूम कम होता है तो हाइपोवोलेमिक शॉक हो जाता है, और हाइपोवोलेमिक शॉक की कंडीशन में क्या देखने को मिलता है, बीपी बहुत ही ज़्यादा कम हो जाती है पेशेंट की और पेशेंट की डेथ होने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो ये इसकी pathophysiology. क्या देखा अपन ने, सबसे पहले क्या होता है भाई, भाई BURN हुआ तो बहुत ज़्यादा टिश्यू डैमेज होंगे, सेलुलर डिसरप्शन होगा, वहाँ पे इन्फ्लामेटरी मीडिएटर्स आएंगे, इन्फ्लामेटरी रिएक्शन होगी, कैपिलरी की परमिएबिलिटी बढ़ेगी, उसकी वजह से फ्लूइड थर्ड स्पेस में शिफ्ट हो जाएगा, अंदर वाला फ्लूइड बाहर निकल जाएगा तो ब्लड वेसल के अंदर फ्लूइड कम बच जाएगा, तो कम बचेगा तो हाइपोवोलीमिया, और हाइपोवोलीमिया की वजह से हाइपोवोलेमिक शॉक, हाइपोवोलेमिक शॉक की वजह से बीपी कम और पेशेंट की डेथ होने के चांसेस बढ़ जाएंगे।